Hello guys, welcome to our YouTube channel JK practice. Friends, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे रिवर्स ऑफ कश्मीर रीजन की, ठीक है, कि कश्मीर रीजन में कौन कौन सी रिवर्स हैं। तो इसमें हमने एक पार्ट अपना ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया जिसमें हमने रिवर्स पढ़ी थी जम्मू रीजन की, और जिन्होंने वो पार्ट हमारा नहीं देखा है तो उसका लिंक है जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आज हम पढ़ेंगे जम्मू, सॉरी कश्मीर की रिवर्स के बारे में, कौन-कौन सी रिवर्स हैं। तो इसके बाद जो हमारा पार्ट होगा वो आपका लेक्स के ऊपर होगा। ट्राई करेंगे कि एक ही वीडियो में हम उसको कवर कर लें, तो उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो होगी उस पर हम आपके लिए एम सी क्यूज़ लाएंगे। तो एम सी क्यूज़ आपके एक पेंडिंग भी हैं J and K reorganisation act पे, उस पर हमारा काम चल रहा है, तो उस पर भी हम आपको एम सी क्यूज़ प्रोवाइड करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को देखते हैं। तो चैनल पे हमारे जो न्यू है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि आने वाली कोई भी हमारी वीडियो होगी उसकी नोटिफिकेशन होगी आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। रिवर्स ऑफ कश्मीर में हमने सबसे पहले रखी है झेलम रिवर। झेलम रिवर आपको पता है कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिवर है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके बारे में कुछ पढ़ लेते हैं चीज़ें। तो झेलम रिवर के बारे में हम पढ़ेंगे इसमें, जो कि आपकी कश्मीर में है। देखिए Jhelum river also known as Bait, Bait के नाम से इसको कश्मीरी लैंग्वेज में जा बोलते हैं, बाइत इसको। वेरी इंपॉर्टेंट है ये, इसको नोट कर लें अगर आप नोट्स बना रहे हैं। आफ्टर दैट बटिस्टा इसको संस्कृत लैंग्वेज में बोला जाता है और हाइडापिसिस इसको ग्रीक लैंग्वेज में बोला जाता है। इन तीनों के नाम आपको याद रखने हैं, बैत और बटिस्टा और हाइडापिसिस। ये आपको कहीं ना कहीं एग्जाम में आपसे ये पूछ लिया जाएगा। तो नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, is the main waterway of Kashmir, तो ये एक मेन वाटरवे ऑफ कश्मीर है। It rises from a beautiful spring Verinag, जिसको हम बेरीनाग से बो, बोलते हैं, at the foot of the Pir Panjal mountain. तो वहाँ से इसका ओरिजिन माना गया है, ठीक है जी। After that Jhelum river is also called the life line of Srinagar, इसको लाइफ लाइन ऑफ श्रीनगर भी बोला जाता है। ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे, इन पे भी आपको क्वेश्चन आ सकते हैं। बारामूला और Anantnag cities are situated on the both side of the Jhelum river. कौन सी वो दो डिस्ट्रिक्ट हैं जो सिचुएटेड है both side of the Jhelum river पे, तो वो आपकी बारामूला और अनंतनाग सिटीज़ हैं। क्लियर, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद इसके बाद बात करें मैनी हाइडल पावर प्रोजेक्ट जो कि लोकेटेड है इस रिवर पर। Example Ganderbal, lower Jhelum, upper Sindh, Uri extra. It has about 24 tributaries. इसकी 24 ट्रिब्यूटरीज हैं। इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज वो कौन सी हैं? सिंध है, पोरू है, बिशो है, रम्बेरा है और पोरू है, ठीक है। एक्स्ट्रा टोटल लेंथ है जो इसकी वो 725 किलोमीटर है। जो कश्मीर में इसकी जो लेंथ है वो आपकी 177 है। Very very important exam view point से, ठीक है। In Srinagar district many tributaries join this river. Srinagar में बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज इसको ज्वाइन करती हैं। That's it's becomes the navigable from Khanabal to Wular lake. तो ये भी आपको इम्पोर्टेंट याद रखना है, ठीक है। तो नेक्स्ट जो रिवर आती है हमारी लीदर रिवर आती है। इसकी पिक्चर आप देख सकते हो, इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। This river originates from the Kolahoi Glacier in the North Western Himalayas range about 26 kilometer north from Pahalgam in Jammu and Kashmir. Origin इसका पहलगाम से है। इसकी जो लेंथ है कश्मीर वैली में वो कितनी है? 73 किलोमीटर कश्मीर में है, जो कि फैली हुई है कश्मीर में। It is the second major tributary of this river. Jhelum river की सेकंड इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी माना गया है इसको। Meets it in the north of Anantnag town में ये मीट करती है झेलम के साथ। Pahalgam is situated in the centre of Lidder valley. कौन सी वैली के सेंटर में पहलगाम सिचुएटेड है? तो आपका लीदर वैली होगा। दो इसकी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज है, लीदर ईस्ट और लीदर वेस्ट। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो आपकी जो होगी वो हम लाएंगे लेक्स के बारे में, जो कि कश्मीर और जम्मू की होंगी। जब ये हमारा JK UT, ठीक है, लद्दाख की आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपके स्पेशल सिलेबस में मेंशन होगा कि rivers, lakes and rivers of Jammu and Kashmir UT, ठीक है। तो इसमें और क्या चीज़ आएगी आपकी, इसकी आपको पीडीएफ मिलेगी जब भी पूरा वर्क हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो I think कल या परसों तक ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपकी इसको, इसकी पीडीएफ है जो आपको मिल जाएगी। तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं telegram चैनल पे भी। हमारा telegram ग्रुप है जो चैनल है वो क्रिएट हो चुका है, तो उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसका लिंक है जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, और आप हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं। Okay guys, bye bye, take care. अगर कोई इंपॉर्टेंट पीडीएफ होगी तो हम उस पर डाल सकते हैं telegram पे। तो telegram सब्सक्राइब करने का एक आपको फ़ायदा होगा कि अगर आपको पता ना चले कि आपको यूट्यूब पे नोटिफिकेशन आई है, कोई वीडियो अपडेट हुई है, तो telegram पे आपको ज़रूर नोटिफिकेशन आएगी। तो okay guys, bye bye, take care. आज के वीडियो में बस इतना ही रखेंगे।